Hello everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ टेस्टी shami kabab की रेसिपी। तो Ramzan का महीना चल रहा है तो हमने सोचा आज क्यों ना shami kabab बनाए जाएँ। तो आप इसको झटपट बनाकर इफ्तारी में बहुत जल्दी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ सामान ले लिया है। तो मैंने लिया है यहाँ पर ढाई सौ ग्राम कीमा। ये जो है मैंने कीमा बारीक वाला लिया है थोड़ा। फिर यहाँ पर और कुछ ले रही हूँ मैं, तो यहाँ पर ली है मैंने पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ और दस से बारह मैं ले रही हूँ सूखी लाल मिर्ची। अगर आप चाहें तो पाउडर वाली लाल मिर्ची भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इनका टेस्ट थोड़ा अलग आ जाता है। एक बड़ी इलायची ले रही हूँ मैं, एक दालचीनी का टुकड़ा ले रही हूँ, दो से तीन मैं यहाँ पर ले रही हूँ लौंग, और यहाँ पर ले रही हूँ थोड़ा सा मैं जावित्री और दो इलायची छोटी वाली हरी। यहाँ पर देखिए मैंने ये सारा सामान ले लिया है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर सामान कम बढ़ती कर सकते हैं जितना आप बना रहे हो। फिर यहाँ ले रही हूँ मैं चने की दाल, इसको मैंने अभी तक वॉश नहीं करा, ये मैं 200 ग्राम ले रही हूँ, इससे थोड़ा 50 ग्राम कम कीमे से। फिर यहाँ पर मैंने एक कुकर ले लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ कीमा। तो मैंने कीमा वॉश करके रख रखा था। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी खड़े गरम मसाले और जो लहसुन और मिर्चें मैंने ली थी। फिर इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। नमक आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर देना है। और यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ चने की दाल, इसको मैंने दो से तीन पानी में अच्छे से वॉश कर ली है। अब मैंने सारी चीज़ें डालनी है। मैं लास्ट में इसमें डाल रही हूँ पानी, ताकि कीमा और दाल अच्छे से गल जाए। तो एक गिलास पानी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने पानी भी ऐड कर दिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आपको जो है यहाँ पर नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं आप, या फिर बाद में भी इसमें ऐड कर सकते हैं नमक को। अब मैं जो है इस पर ढक्कन लगा दूंगी और इसमें सीटी लगा लूँगी। तो इसमें जो है तीन से चार सीटी आने के बाद मैं इसको खोल के चेक कर लूँगी। अगर दाल जो है गल गई होगी तो मैं इसको निकाल लूँगी, अगर ज़्यादा पानी होगा तो मैं इसको खुला पका लूँगी, अगर नहीं गली होगी तो मैं इसमें एक दो सीटी और लगा लूँगी, थोड़ा सा पानी और ऐड करके। यहाँ पर देखिए मैंने इसको निकाल लिया है दाल को, आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा इसको ज़्यादा गलाया है कुकर में, और अभी भी इसमें थोड़े से गोश्त के और दाल के चंक्स हैं मोटे मोटे, और लाल मिर्ची भी जो है इसमें बिल्कुल साबुत है, तो मैं इसको ग्राइंड नहीं करूंगी। मैं आपको एक नया तरीका बताऊंगी जिससे आपके Kabab बहुत टेस्टी बनेंगे। मैं जो है इसको कुंडे में करके ऐसे घोटे से घोट लूंगी, इससे जो है दाल बहुत अच्छे से यहाँ पर ग्राइंड भी हो जाएगी और इसमें जो है थोड़े से मोटे चंक्स भी बचेंगे, जिससे टेस्ट और अच्छा आएगा। और इस तरीके से अगर आपको Kabab को बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा और अच्छे लगते हैं बहुत ज़्यादा Kabab ऐसे खाने में। ग्राइंडर में बिल्कुल पिस जाते हैं और अच्छा टेस्ट भी नहीं आता। इस तरीके से आप एक बार बना के देखें। यहाँ पर देखिए मैं ऐसे ही इसको घोटे से घोट लूँगी सारी दाल को, और ये जो मिर्चें हैं इनको भी ऐसे ही घोट लेना है। तो आप देख सकते हैं ये जो है बहुत अच्छे से रेडी हो चुकी है दाल। मिक्सर ग्राइंडर में इतने अच्छे से नहीं हो पाती जैसे हमने इसको यहाँ पर कर ली है। इसका आप टेक्सचर भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा दरदरा सा हो गया है। और ऐसे ही हमें दाल चाहिए, इसी से Kabab अच्छे बनते हैं। तो हमने अभी ये दाल जो कर ली है, अब मैं इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करूँगी। तो मैं ऐड कर रही हूँ इसमें धनिया। तो यहाँ पर जो है मैंने ज़्यादा धनिया यहाँ पर कट कर लिया है। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी एक प्याज और हरी मिर्चें। तो यहाँ पर देखिए मैंने प्याज और हरी मिर्चें को एक साथ ही यहाँ पर चॉपर में चॉप्ड कर लिया है। चार से पाँच मैं हरी मिर्चें ली थी और दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है, इनको मैंने अच्छे से चॉपर में चॉप्ड कर लिया है। आप चाहें तो हाथ से भी इसको बारीक बारीक काट सकते हैं। अब मैं इन दोनों चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
जितना आपको कबाब बनाने हैं उसके हिसाब से आप इसमें सामान ऐड कर सकते हैं, दाल और जो भी चीज़ें हैं तो उसके हिसाब से आप इसमें ऐड कर दें। यहाँ पर देखिए मैंने जो है इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसको जो है ऐसे ही मिक्स कर लेना है और यहाँ पर देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं एकदम से ये जो है जैसे हम इसको शेप बना रहे हैं वैसे ही बन रही है, बिल्कुल भी टूट नहीं रही। तो यहाँ पर आप अभी अच्छे से तैयार हो चुका है। तो मैं थोड़ा सा इसमें और ऐड कर रही हूँ अदरक। अदरक से जो है इसमें बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा, तो आप इसको बारीक बारीक काट के ऐड कर दें अदरक को। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ सूखा पुदीना, अगर आपके पास फ्रेश है तो आप इसमें फ्रेश भी कट करके डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने सुखा कर रखा है तो इसको मैं अच्छे से क्रश करके इसमें ऐड कर दूंगी। इससे जो है बहुत बढ़िया टेस्ट और खुशबू बहुत अच्छी आएगी, तो इसलिए इसको ज़रूर ऐड करें इसमें। अब ये दोनों चीज़ें डाल के ही मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। यहाँ पर जो है देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मैं आपको बताती हूँ कि टिकिया कैसे बनानी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें छोटे से अमाउंट में ले लिया है थोड़ा सा कीमा और अब मैं इसको आपको टिकिया बनाकर दिखाती हूँ। सिंपली जिस तरीके से मैं बना रही हूँ इसको पहले गोल गोल घुमा लेना है, इसमें जो साइडों में दरार आ रही है उनको भर लेना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी आसानी से जो है ये बन रही है टिकिए। और साइडों जो है इससे जो है बिल्कुल एकदम कवर करना है, वरना साइडों से निकलने लगती हैं, इसलिए इनको बिल्कुल कवर कर देना है, बिल्कुल भी दरार नहीं छोड़नी। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक बना के तैयार कर लिया है, मैं आपको दूसरे भी इस तरीके से बना के तैयार करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए बहुत थोड़ा थोड़ा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना वरना अंदर से ये कच्ची निकलेंगी। पतली पतली हम बनाएंगे, ज़्यादा वो वैसे नहीं बनाएंगे मोटी। तो देख सकते हैं आप मैंने इसको जो है अच्छे से यहाँ पर पहले इसके दरारें भर लूंगी, इसको गोल गोल कर लूंगी और ये देखिए बन गई कितनी आसानी से। यहाँ पर मैंने सारी टिक्के बनाकर तैयार कर ली हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी टिक्के जो है अच्छे से तैयार हो चुकी हैं, लेकिन इसको जो है मैं आपको सेकना बताऊंगी। तो ये यहाँ पर जो इसको टूटने की वजह से कुछ लोग अंडे में सेकते हैं या फिर कुछ लोग इसके अंदर जो है अंडा डाल के इसको बनाते हैं क्योंकि ये टूटे ना, लेकिन हम इसको ऐसे ही सेकेंगे और ये बिल्कुल भी नहीं टूटेगी और बहुत अच्छे से ये सिक जाएंगी। तो चलिए मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से हम इसको फ्राई करें जो ये बिना टूटे बन सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने फ्राई पैन में ऑयल लिया है। तो इनको बनाने के लिए सबसे पहले ऑयल का बहुत कम यूज़ होगा और कोई ऐसा बर्तन ले जो इस तरीके से फैला हुआ हो, जैसे फ्राई पैन है ये या फिर तवा। तो ऑयल बहुत कम डालें, मैंने यहाँ पर सिर्फ एक से दो चम्मच ऑयल डाला है और इसमें जो है मैं चार टिक्की सेकूंगी। तो इसको मैं ऐसे ही सेक लूँगी जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ। थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगाना है टिक्कियों पे और इनको बीच सेंटर में रख देना है। इससे जो है टिक्कियों का कलर अच्छा आएगा और बीच सेंटर में वो अच्छे से पक जाएंगी। तो इनको जो है मीडियम फ्लेम पे आप सेकेंगे तो बहुत अच्छे से सेक जाएंगी। अब देखिए मैं पलट रही हूँ तो कितनी आसानी से ये पलटे जा रही हैं, बिल्कुल भी टूट नहीं रही। लेकिन ये जो है सेकते वक्त थोड़ी सी पतली लगेंगी, सेकने में थोड़ी सी ये फैली फैली हो जाएंगी, लेकिन ठंडे के होने के बाद जो है ये खुद ही शेप में आ जाएंगी और कैड़ी भी हो जाएंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से जो है सेट भी हो गई हैं और बहुत अच्छे से ये पक गई हैं। तो लीजिए रेडी हो चुके हैं हमारे shami kabab, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा मज़े के।
और बहुत इंस्टेंटली ये कबाब बन के तैयार हो जाते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत ही ज़्यादा रेशेदार ये कबाब बन जाते हैं। तो आप भी एक बार इसको ट्राई ज़रूर करें और अपनी फैमिली के साथ इसको एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर आपको देखिए मैं एक कबाब उठा के दिखाती हूँ कितना अच्छे से सिक गया है और मैं इसको आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि इसके अंदर कितना अच्छे से यहाँ पर रेशेदार ये बना है। तो ये देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ कितना अच्छा ये रेशेदार कबाब बना है और कितना मज़े का लग रहा है देखने में भी। तो आप भी एक बार इस कबाब की रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। अच्छी लगी है वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में न्यू टेस्टी रेसिपीज़ के साथ। Thanks for watching this video.